Hello friends, welcome in Banking Mastery. Friends, अपनी पिछली वीडियो में हमने आपको मॉडरेट aggressive investors के लिए 5000 का SIP बताया था कि अगर आपको 5000 का SIP करना हो 10 साल के लिए तो आप कहां इन्वेस्ट करें। फ्रेंड्स, आज के अपनी इस वीडियो में हम 5000 का SIP high risk investors यानी कि aggressive investors के लिए बताने जा रहे हैं। अब फ्रेंड्स, आप में से कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन्हें सिर्फ high return चाहिए, चाहे रिस्क कितना भी हो, रिस्क लेने को तैयार है। तो फ्रेंड्स, बने रहिए हमारे साथ, हम aggressive investors के लिए 5000 का Best Portfolio बताएंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि क्या वो पैरामीटर्स हैं जिनके की बेसिस पर हम आपको ये फंड सजेस्ट करने वाले हैं। तो इसमें हमारा सबसे पहला पैरामीटर है EMC। यहाँ पर हमने यह ध्यान रखा है कि हम जो फंड सेलेक्ट करें वो रिप्यूटेड फंड हाउस के हों। हमने सभी इक्विटी म्यूचुअल फंड सेलेक्ट किए हैं ताकि लॉन्ग टर्म में आपको एक अच्छा रिटर्न मिल सके। यहाँ पर हमने यह भी ध्यान रखा है कि लगभग सभी फंड का एज 5 ईयर हो, Sharpe ratio and alpha category से ज़्यादा हो ताकि आपको एक अच्छा रिटर्न मिल सके। Standard deviation and beta category से कम हो इन सभी फंड में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप इस बात के लिए एश्योर हो सकते हैं कि आपको इन सभी फंड में कैटेगरी के मुकाबले कम रिस्क मिलेगा। फ्रेंड्स, इन फंड्स में सबसे अच्छी बात यह है कि इन सभी फंड्स ने लॉन्ग रन में अपने बेंचमार्क को बीट किया है। नेक्स्ट, हमने यह भी ध्यान रखा है कि फंड का AUM ज़्यादा बड़ा ना हो, इन सभी का AUM 10,000 से कम है। फ्रेंड्स, AUM पर हम एक डिटेल वीडियो बनाएंगे कि AUM बड़ा सही है या छोटा या कैसा होना चाहिए, अगर आप नीचे कमेंट करेंगे तो। फंड मैनेजर के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सभी फंड काफ़ी अच्छे हैं। इन फंड्स में सबसे अच्छी बात यह है कि इन सभी फंड का एक्सपेंस रेशियो 0.95% से कम है डायरेक्ट प्लान का। फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि इन सभी फंड का CAGR return 20% से ज़्यादा है, यानी कि फ्रेंड्स हर साल आपको 20% से ज़्यादा का रिटर्न मिलेगा, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब बिना समय गंवाए हम आपको फंड के नाम बताते हैं। तो इसमें हमारा सबसे पहला फंड है HDFC SMALL CAP FUND। Friends, ये लार्ज कैप कैटेगरी का टॉप फंड है। इसके 10 ईयर्स का ट्रेलिंग रिटर्न 23.09% है और इसके डायरेक्ट प्लान का एक्सपेंस रेशियो 0.81% है। ये फंड लॉन्च हुआ था 3 अप्रैल 2008 को। इस फंड का कंप्लीट रिव्यू हमने एक वीडियो में किया है, आप चाहे तो डिस्क्रिप्शन में जाकर उसे देख सकते हैं। हमारा दूसरा फंड है L&T Emerging Business Fund। यह भी एक बहुत ही अच्छा स्मॉल कैप फंड है। इसका CAGR return 20.93% है। एक्सपेंस रेशियो इसके डायरेक्ट प्लान का है 0.85%। लॉन्च हुआ था यह 12 मई 2014 को। फ्रेंड्स, इन सभी फंड के बारे में हम बहुत डिटेल में नहीं बता रहे हैं ताकि वीडियो बहुत लंबी ना हो। इस फंड का डिटेल रिव्यू हमने अपने चैनल पर किया है, आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन में जाकर उसे चेक कर सकते हैं। हमारा तीसरा और आखिरी फंड है टाटा इक्विटी PE फंड। ये भी बहुत ही अच्छा वैल्यू ओरिएंटेड फंड है, इसमें भी काफ़ी अच्छा ग्रोथ पोटेंशियल है। इसका CAGR return 21.51% है। एक्सपेंस रेशियो इसके डायरेक्ट प्लान का है 0.93%। लॉन्च हुआ था यह 1 जनवरी 2013।
को। चलिए फ्रेंड्स, अब देख लेते हैं कि portfolio कैसा होना चाहिए। तो HDFC SMALL CAP FUND में 2000 का Investment होना चाहिए, L&T Emerging और टाटा इक्विटी पीई फंड में जो है फिफ्टीन फिफ्टीन हंड्रेड का Investment होना चाहिए। इस portfolio का CAGR return 21.4% है। इस portfolio में रिस्क हाई है और इस portfolio में आप कम से कम 10 साल या उससे अधिक के लिए इन्वेस्ट करें। इस portfolio का एक्सपेंस रेशियो 0.86% है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। चलिए अब इस portfolio के कुछ की फीचर्स को देख लेते हैं। तो इस portfolio में काफ़ी अच्छा ग्रोथ पोटेंशियल है। इसमें हमने दो स्मॉल कैप फंड और एक वैल्यू ओरिएंटेड फंड को ऐड किया है। ये सभी एक बेहतरीन फंड है। ये portfolio high risk taker investors के लिए है। इस portfolio की सबसे अच्छी बात यह है कि इसका CAGR return 21.4% है, यानी कि आपको लगभग हर साल मान के चलिए 20% से ज़्यादा का रिटर्न मिलेगा। आप हर छह महीने या साल भर पर अपने Investment को ट्रैक करते रहें। So friends, that's all in this video. I hope कि आप सबको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और जाते जाते हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। आ रहे विंडो पर क्लिक करके आप HDFC SMALL CAP FUND के रिव्यू को देख सकते हैं। आपने अपना कीमती समय हमें दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।